दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको blood relation से संबंधित सवालों को सॉल्व करने के लिए कंसेप्ट बताने वाले हैं, ट्रिक बताने वाले हैं। हम इस वीडियो में पांच सवालों पर चर्चा करेंगे जो blood relation से संबंधित होगा, रक्त संबंध से संबंधित होगा। इसमें हम ट्री मेथड का प्रयोग करेंगे जिससे कि आप blood relation से संबंधित सवालों को सॉल्व आसानी से कर सकें मात्र 10 सेकेंड के अंदर। क्योंकि देखिए हम आपको एक सवाल पर ले चलते हैं। देखिए एक सवाल है, यहां पर लिखा गया है, राजू एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए कहता है कि वह मेरे भाई के पिता की एकलौती पुत्री का पुत्र है, तो राजू का तस्वीर वाले व्यक्ति से क्या संबंध है। तो ऐसे सवालों को अगर आप माइंड से ही अगर कैलकुलेट करना प्रारंभ करते हैं तो शायद वो गलत साबित हो सकता है। लेकिन जो हम कंसेप्ट, जो ट्रिक इस वीडियो में बताने वाले हैं, ट्री मेथड, ट्री मेथड के द्वारा आप आसानी से ऐसे सवालों को सॉल्व कर सकते हैं, वो भी 10 सेकंड के अंदर, ये गारंटी है, लेकिन आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो चलिए हम सबसे पहले हम जानते हैं ट्री मेथड के विषय में कि ट्री मेथड एक्चुअल में है क्या। सबसे पहले हम लोग समझेंगे ट्री मेथड के विषय में। देखिए यहां पर ट्री का मतलब समझ में आ रहा होगा कि भाई पेड़, पेड़, लेकिन यहां पेड़ वगैरह का बात नहीं करेंगे, यहां हम जनरेशन का बात करेंगे। समझिए एक व्यक्ति है ए, एक व्यक्ति है ए और यह पुरुष है। अगर यह पुरुष रहेगा तो इसके राइट साइड में ऊपर में लिख देंगे प्लस। आप बोलेंगे प्लस क्यों लिखेंगे, और स्त्री रहेगा तब, स्त्री रहेगा तो यहां पर माइनस लिखेंगे। बोलेंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए हम मान लेते हैं क्योंकि भाई जब हम ट्री बनाते हैं बहुत सारा जब आ जाता है, इसके रिश्तेदार वगैरह आ जाते हैं, तो फिर हम पहचान नहीं पाते कि भाई कौन पुरुष है कौन स्त्री है। तो पुरुष और स्त्री पहचानने के लिए हम प्लस और माइनस साइन का प्रयोग करते हैं। तो प्लस के लिए पुरुष और माइनस के लिए स्त्री, ठीक है, पा से प्लस और पा से पुरुष। खैर तो यहां पर अगर ए के पिता की बात की जाएगी, समझिए ए का पिता है बी, तो इसको हम ऊपर में दिखाएंगे, बी को क्या दिखाएंगे ऊपर में, और यहां पर प्लस लिखेंगे कि भाई पुरुष है, है कि नहीं, पुरुष है, ए के पिता है, तो यहां पर प्लस लिखें। अब यहां इसको ऊपर क्यों लिखें, नीचे नहीं लिखना है आपको, ऊपर में लिखना है, क्योंकि ये इसके पहले का जनरेशन का बात हो रहा है। और अगर इसके पिता का बात अगर होगा तो इसको आर ऊपर लिखेंगे। मान के चलिए इसके पिता यानी बी का पिता है सी, तो यहां पर सी लिखेंगे, कोई दिक्कत। और अगर ए का पुत्री का बात किया जाएगा, समझिए ए का पुत्री का बात किया जा रहा है, तो यहाँ ऊपर नहीं लिखना है, चाहिए इधर राइट साइड में लिखना है, नीचे लिखना है पुत्री। समझिए ए का पुत्री है डी, तो यहाँ लिख देंगे माइनस, यानी ए का पुत्री है। अगर ए का कोई पत्नी रहेगा, समझिए ए का पत्नी है ई, क्या है, पत्नी ई है। अब यहाँ ई लिख करके अब यहाँ इसको आप ऐसे घेराबंदी कर सकते हैं। हालांकि यूट्यूब में आपको तरह तरह के ट्रिक मिलेगा आपको, लेकिन जो आज मैं बता रहा हूं उसको ही फॉलो कर ले तो काफी है। खैर तो एक अगर पत्नी है तो यहाँ ए प्लस यहाँ पुरुष है, अब पत्नी है तो यहाँ पर माइनस लगा देंगे और दोनों को घेर देंगे, यानी ये पति पत्नी है। तो इस तरह से ट्री बनता जा रहा है। अगर जो डी है, अगर डी के चाचा का बात होगा तो उसके चाचा कौन सा जनरेशन में आएगा, या इसी जनरेशन में आएगा, इसी जनरेशन में, क्योंकि इसके पिता का भाई होंगे उसका चाचा। समझिए उसका चाचा जो है एफ है, तो यहाँ एफ प्लस लिख देंगे, तो डी का क्या हो जाएगा चाचा, जो कि यही जनरेशन में आएगा। कोई दिक्कत?
और डी का दादा ये हो जाएगा, डी का परदादा ये हो जाएगा। तो इस तरह से आप आसानी से ट्री मेथड के द्वारा वैसे सवालों को सॉल्व कर सकते हैं और ये बहुत मदद करता है। तो चलिए सबसे पहले हम पहला सवाल की ओर चलते हैं। तो क्या है पहला सवाल में, राजू एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए कहता है कि वह मेरे भाई के पिता की एकलौती पुत्री का पुत्र है। देखिए राजू है, राजू नाम का एक व्यक्ति है, ठीक है, और वो एक तस्वीर की ओर यानी एक फोटो की ओर इशारा करते हुए कहता है कि वह यानी तस्वीर वाला, तस्वीर में जो भी छपा है, वह मेरे भाई के, मेरे भाई के, राजू के भाई हम मान लेते हैं बी यानी ब्रदर, तो राजू का जो भाई है, तो इसी जनरेशन में ऊपर में ही लिखना है, ऐसा नहीं नीचे लिख दीजिएगा या ऊपर लिख दीजिएगा, भाई है भाई तो इसी जनरेशन में आएगा, कजन भी इसी जनरेशन में आएगा, कजन। चलिए, तो राजू के भाई के पिता, अब इसके भाई के पिता, इसके भाई के पिता मान के चलिए कि सी है, चाहे एफ लिख दीजिए, एफ से फादर। अब इसके भाई के पिता की एकलौती पुत्री का पुत्र है, अब इसके एकलौती पुत्री यानी इसके फादर, अब इसका एक एकलौती पुत्री है, एकलौती पुत्री मान के चलिए इसका है डी, क्या है डी। अब इसके पुत्री का पुत्र है, देखिए पुत्री का पुत्र है, तो यहां पुत्री का पुत्र समझिए यहां पर है वाई मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं वाई। अब यहां पर कौन है नहीं जानते हैं, यहां पर पुत्र है तो पुत्र है तो क्या लिखेंगे, प्लस लिख देंगे। अब सवाल आगे पूछा है कि राजू का तस्वीर वाले व्यक्ति से क्या संबंध है। अब इस राजू का इस तस्वीर वाले व्यक्ति से क्या संबंध है बताइए, मामा का। राजू कौन लगेगा वाई का, मामा लगेगा, क्योंकि राजू और ये, ये जो था बी इसका भाई, ये दोनों भाई थे। अब इसके पिताजी का बात किया जा रहा है, मतलब कि इसका भी पिताजी यही होगा, डी का भी पिताजी यही होगा, तो यानी आर बी डी ये तीनों भाई बहन हैं। अब ये बहन का बेटा है, अब जब बहन का बेटा है तो इस बहन का भाई कौन लगेगा, उस बेटा का मामा लगेगा, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कोई दिक्कत सवाल को सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, अगर दिक्कत होता है तो दूसरे सवाल में और इजी होता चलेगा, है कि नहीं। फिर तीसरा सवाल में चलेंगे, चौथा सवाल में चलेंगे, पांचवा सवाल में चलेंगे, तो धीरे धीरे क्लियर होता चलेगा। ट्री मेथड से बना रहे हैं, ट्री मेथड से एकदम टाइम नहीं लगेगा। और अगर आप दिमाग में कैलकुलेट करते हैं तो शायद वो गलत भी हो सकता है, लेकिन बहुत लोग कर लेते हैं, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। देखिए इस क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, रोहन सोहन का भाई है। रोहन जो है, रोहन वो किसका भाई है, सोहन का भाई है। यहां पर प्लस प्लस लिख दीजिए, ओके भाई पुरुष हैं ये सब। तो रोहन सोहन का भाई है और मानिक रोहन का पिता है, यानी रोहन का पिता कौन है, मानिक। तो यहां एम लिख देंगे, अब यहां पर प्लस लिख देंगे।
यानी रोह क्या है, मानिक जो है रोहन का पिता है और रोहन और सोहन दोनों भाई है, मतलब कि रोहन और सोहन दोनों का पिता क्या है, ये है मानिक। अब लिखा गया है कि जगत प्रिया का भाई है। अब यहां पर जगत और प्रिया इस ट्री में कहीं पर है नहीं है, तो भी छोड़ देते हैं, आगे पढ़ते हैं। जगत, जगत जो है प्रिया का भाई है और प्रिया सोहन की बेटी है। अब यहां रोहन था ये और ये सोहन था। सोहन का बेटी कौन है, प्रिया। प्रिया जो है सोहन की बेटी है, तो यहां पर आ जाएगा प्रिया। अब ये सोहन का बेटी है और यहां बोल रहा था पहले से कि जगत प्रिया का भाई है। अब यहां जगत तो यहां पर आपको कहीं नहीं दिख रहा था, तो प्रिया का भाई है, तो इधर ही हम लिख देते हैं जे से जगत और यहां पॉजिटिव कर देते हैं। कोई दिक्कत, धीरे धीरे ट्री बनता जा रहा है। अब देखते हैं सवाल क्या पूछता है। बोला गया है कि जगत का अंकल कौन है। अब इस जगत का अंकल कौन है बताइए, इस जगत का अंकल कौन है, सिंपल है, बताइए जल्दी। ये है, सिंपल सी बात है, कौन है, ये है। कैसे भाई, क्यों है? क्योंकि यहां पर बोला गया कि रोहन सोहन का भाई है। ये रोहन और ये सोहन दोनों आपस में क्या है, भाई हैं, ठीक है। और मानिक रोहन का पिता है। ये जो मानिक आपको दिख रहे हैं ये रोहन और सोहन दोनों के पिता है। जब रोहन का पिता है मतलब सोहन का भी पिता है, क्योंकि दोनों आपस में क्या है, ये रोहन और सोहन भाई है। अब आगे बोला गया जगत प्रिया का भाई है। अब ये जो जगत है वो प्रिया का क्या है, भाई है, तो इसको एक जनरेशन में लिखे हैं। क्या लिखे हैं, एक जनरेशन में लिखे हैं। अब आगे बोला गया और प्रिया जो है सोहन की बेटी है। अभी सोहन की बेटी है कौन, प्रिया। और पहले से बताया गया था कि जगत जो है प्रिया का भाई है, है कि नहीं। अब आगे क्वेश्चन पूछ दिया गया कि जगत का अंकल कौन है, यानी इस जगत का अंकल कौन होगा, यही होगा, क्योंकि भाई जगत का पिताजी यही होगा सोहन, और इसके पिताजी का भाई कौन लगेगा, अंकल लगेगा, तो कौन हो जाएगा, रोहन। यानी ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, करेक्ट होगा। तो आसानी से आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू भी समझ में आ गया होगा, मुझे उम्मीद है। अगर नहीं आए तो वीडियो को पीछे कीजिए, फिर से देखिए सवाल को सॉल्व करते हुए, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है, सब क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेगा, ठीक है, और हर क्वेश्चन से आपको नई नई चीजें सीखने को मिलेंगी जो आपको बहुत ही मदद करने वाली है। आप दो सवाल देख लिए, आप सोचेंगे कि नहीं अब तीसरा चौथा पांचवा सब अपने आप बन जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आप पांचों सवाल को एक बार देखिए जरूर, और संभव हो सके तो कॉपी पेन निकाल करके आप खुद से वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई कीजिए, उसके बाद में वीडियो को देखिए, और अच्छा रहेगा, बहुत ही उत्तम रहेगा, क्योंकि ये सब प्रैक्टिस से ही आपको क्या होगा, पूरा क्लियर होगा और मजबूत होगा, स्ट्रोंग होगा। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि ए और बी भाई हैं। समझिए ए और बी दोनों क्या हैं, भाई हैं, यानी पॉजिटिव पॉजिटिव लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। सी ए का पिता है। अब यहां पर सी जो है सी ए का पिता है, यानी इसको ऊपर में लिखेंगे ए का पिता सी हुआ। अब बताइए ए और बी दोनों भाई है और ए का पिता सी है, इसका मतलब बी का भी पिता सी होगा, सिंपल सी बात है, है कि नहीं, ये तो आप जान रहे हैं। डी सी का पिता है, अब जो डी है वो सी का पिता है, अब इसके ऊपर में एक और जाएगा, यहां पर डी आ जाएगा, ठीक है, यानी सी का पिता कौन है, डी है। ई बी का पुत्र है, ई जो है बी का पुत्र है। अब ई जो है बी का पुत्र है, तो यहां पर ऐसे करके यहां पर प्लस लिख देंगे, कोई दिक्कत। अब लिखा गया तो बताइए कि डी का, यानी इस डी का ई से क्या संबंध है, यानी इससे क्या संबंध रखता है, बताइए जल्दी क्या होगा, बताइए सोच करके। इतना तो हम कर दिए, आधा से ज्यादा तो यही सॉल्व हो गया क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन में क्या गया था, ए और बी दोनों भाई हैं, चलिए ए और बी दोनों को भाई मान लिए, ठीक है। अब सी ए का पिता है, अब ये जो सी आपको दिखाई दे रहे हैं वो ए का पिता है, मतलब बी का भी पिता है कुल मिलाकर के, है कि नहीं। अब यहाँ पर आगे बोला गया डी सी का पिता है, अब ये जो डी है, ये डी वो सी का भी पिता है, किसका पिता है, सी का भी पिता है। अब उसके बाद में क्या बोला गया, ई बी का पुत्र है, अब ई जो है वो बी का पुत्र है, तो बताइए कि डी का ई से क्या संबंध है। बताइए ई का पिता है बी और बी का पिता है सी, मतलब ये हुए दादा। अब दादाजी के पिताजी क्या कहलाएंगे, परदादा। क्या कहलाएंगे, परदादा। तो देखिए यहां पर परदादा कहां पर है, ये, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, पिता भी नहीं होगा, दादा भी नहीं होगा, इनमें से कोई भी नहीं, ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी समझ में आ गया होगा, मुझे उम्मीद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन में क्या है कि ए और बी भाई भाई हैं। देखिए ए और बी दोनों क्या हैं, भाई भाई हैं, यानी दोनों पुरुष हैं, इसीलिए पॉजिटिव पॉजिटिव से दिखाए हैं। अब आगे बोला गया है सी बी का पिता है। अब जो सी है वो बी का पिता है, चलिए सी को हम दर्शाते हैं बी के पिता से, कोई दिक्कत। अब बोला रहा, बोल रहा है यहाँ पर ई जो है एफ का भाई है। अब यहाँ पर ई और एफ कहीं पर दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा, छोड़ देते हैं, आगे देखते हैं। और ए का मामा है, ई जो है ई, ये जो ई है वो एफ का भाई है और साथ में ए का मामा भी है, यानी ए का क्या है, मामा है। कौन, ई। तो ई ए का मामा तभी हो सकता है जब इसके पिताजी के पत्नी के वो भाई होगा। पत्नी के भाई, समझिए पत्नी यहां पर इसका कोई है, यहां पर बॉक्स बना करके छोड़ देते हैं। अब इसका भाई कौन, ई को मान लेते हैं, तभी यहां पर कहा गया है कि ई जो है एफ का भाई है, एफ का भाई है, एफ यहाँ पर कोई होगा, है कि नहीं, उसका बहन हो सकती है चाहे भाई हो सकता है कि नहीं, यहाँ पर क्लियरली नहीं बोला गया है कि बहन का भाई है, ऐसा नहीं बोला गया है, ठीक है। बोला गया ई एफ का भाई है और ए का मामा है। अब ए का मामा आराम से हो जाएगा क्योंकि भाई ए और बी दोनों क्या हैं, ए और बी दोनों हैं भाई। अब इसके हैं पिताजी और इस पिताजी के हैं ये पत्नी। अब ये पत्नी, अब पत, पति और पत्नी को हम लोग इस तरह करके लिख सकते हैं आसानी से, ठीक है। अब इस पत्नी के भाई जो हैं वो कहलाएंगे इसके मामा, क्या कहलाएंगे इसके मामा। अब यहां पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, तो एफ का सी से क्या रिश्ता है, तो एफ, अब यहां पर एफ छूट गया था नहीं, एफ एक्चुअली इस सी का पत्नी थी, क्या थी, पत्नी थी सी का, ठीक है। तो बताइए एफ का सी से क्या संबंध है, पत्नी का। तो यहां पर ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कौन नंबर, ऑप्शन नंबर सी, पत्नी। क्लियरली है कि नहीं। चलिए अब आगे क्वेश्चन चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि नहीं, और भी बहुत सारा क्वेश्चन है, आप प्रैक्टिस कीजिएगा तभी ये सब आप आसानी से बना पाइएगा। कितना देर लग रहा है, दस सेकंड हद से हद लग रहा है, हम समझा रहे हैं इसीलिए देर लग रहा है। आप बनाइएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा तो बहुत ही कम समय में ये चीज बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है, एक आदमी ने एक महिला से कहा, एक आदमी है उन्होंने एक महिला से कहा है, समझिए एक आदमी ए है और एक महिला समझिए कोई भी है, महिला से कहा आपके भाई का एकमात्र पुत्र, यानी एक महिला है, समझिए एक महिला है और इसके भाई, इसके भाई यानी ब्रदर, ठीक है, इसके क्या बोला गया है, आपके भाई का एकमात्र पुत्र, यानी इस, इस महिला के भाई के एकमात्र पुत्र है, यानी कि समझिए सन है, एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, यानी इसका जो पत्नी है उसका भाई है, ये कौन, एस। अब ए का पत्नी समझिए कि है, ए का पत्नी जो है समझिए कि एक्स है, क्या है, एक्स। अब यहाँ पर ये माइनस लिख देंगे। फिर से सवाल को पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा हार्ड नहीं है। क्या लिखा गया है, एक आदमी ने एक महिला से कहा, एक आदमी है ए और इस महिला से कह रहा है कि आपके भाई का एकमात्र पुत्र, यानी इसके भाई का एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, यानी इसके पत्नी का भाई है, यानी ए यहां पर लिख देंगे ए, ये दोनों हो गए मैरिड कपल, ठीक है, ये दोनों कपल हो गए, इसको एक जगह लिख दिए। अब इसके पत्नी का भाई है बी के पुत्र का, कोई दिक्कत। अब आगे क्वेश्चन बोला गया है कि वह महिला उस आदमी की पत्नी से किस प्रकार से संबंधित है। कौन महिला, ये महिला उस आदमी की पत्नी से, यानी इसके पत्नी से किस तरह से संबंधित है, बताइए क्या संबंधित होगा, बुआ होगा, है कि नहीं। जैसे कि यहां पर देखिए ये जो पत्नी है, ए का जो पत्नी है जो कह रहा था इस महिला से, तो क्या था वो, ए का पत्नी था एक्स, है कि नहीं। अब एक्स पत्नी है और ये पत्नी किसका भाई है, एस का। अब ये दोनों के पिताजी कौन हुए, बी हुए। अब पिताजी के बहन, पिताजी के बहन एम, यहाँ महिला का बात किया जा रहा था, ये किससे बात कर रहा था, महिला से, है कि नहीं। तो ये दोनों के पिताजी के बहन, ये दोनों को क्या लगेगा, बुआ लगेंगे, है कि नहीं। तो यहां पर ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, option number D is the correct answer of this question simply. तो मुझे उम्मीद है कि आपको एकदम समझ में आ गया होगा पांचों क्वेश्चन। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को फिर से देखें, समझ में गारंटी आ जाएगा। और ऐसा ही सवालों का और वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, हम ऐसा ही सवाल पांच दस और लेकर के आपके सामने आएंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।